हेलो फ्रेंड्स गुड्मोर्निंग वेल्कम टु माई चैनेल किंती अच्छनती आपण माने सम्मस्ते आजी मुँ मसाला दुसा बनेवे मसाला दुसा बनेवे पैमुहत्रे नेची चावल अब बीरी चावला दुई कप नेची बीरी गोटे कप नेची मुँ आत्तीरे बोत्री की रखी देची मता ब्रेक्फास्ट बनेवे रची बली मुँ आत्तीरे बोत्रेकी रखी देची यहने टार बोत्री जेची मुँ आको इना ग्राइंड कर देवे मितर मित्रमिल नवाएं इसला्विकरzes दाली ज्रकार्टराची दी काइजे इसला जो को सब्सक्रार्णी केहा मित्रमिल है लाइते if you need green onion परे ये तो आघली रही आलो मुँ पके देगी आलोर श्टॉपिंग जो दोसार श्टॉपिंग होई मसाला दोसार मसाला बने आपैं तहीं स्थाविश्टी ना मुझा दाली को भी शिज़े देबी आऊ से जो बोत्रीक रके तिली बीरी आऊ चावला ताको भी पु अधा को रखी देवी आठा को तर चटनी बने आपाए मुटा को रखी दी दाली रखी है गोल्डन ब्राउन नाव लाल है जाई जी तो मूँ आको इना पानी रेटी के बोत्रे के चाट देवी चटनी बने आपाए दाल को भून के भीगोने के बाद मैं इसको अभी पीस ली हूँ जो चावल और उरत की दाल में जो भीगोई तुसको मैं पीस लिए मैं अभी औरिया बोल देती बीच में हिंदी बोलना चालू कियों क्योंकि जिसके लिए मैं यह दोसा का रेसे पे बनारों औरिया समझती है इतना अच्छा से नहीं समझ पाती हिंदी अच्छा से समझ जाएगी हो इसलिए मैं यहां से हिंदी बोलूँगी तो अभी मैं इसको यहां पे पीस ली हूँ जो उरत की दाल और चावल है उसको मैं पीस लिए जो भीगोया हुआ तो मैं आपको दिखाई थी उसको पीस के म करा कौतरी तो यह देखिए यह संबर बनाने के लिए मैं क्या है हुआ ठोबाय हो थोड़ा सा यह थोड़ा सा राई है थोड़ा सा सस्छ और ग्रीन चीलि प्याज कड़ि पतता यह लशन थोड़ा सा मैं कूट के रख़ ओ और यह टमाटर संब्साले मसाला का प्वर्ड और अब आप सामबर को पहले बना लेंगे सामबर बनाने किल में कड़ाई में त्रुड़ा सा तेल रखी हूं तेल अच्छा से गरम हो जाएगा तो फिर में यह सरसो और जो सरसो मिर्ची और कड़ी पत्तव इसमें डाले के फिर प्याच को डालूंगी तो तेल गरम हो गिया है अ मैं इस में इससरो समय को डाल देती हैं अब यह सरसु अचे तड़क जायेगा उसके बाद् फिर में कुछ पट्टर ग्रीन चीलीर उसको डालूंगी तो यह देखिए मेरे सारे सुआरा ज़क गये हैं मैं अभी इसमें ग्रीन चीली एक तर रही है जो डाल हो दिया है अब मैं इसमें दो कर दो मेंगें करकें प्यास घर दो बस थोड़ा साही इसको भूनना है जैसे की 2-3 मिनिट करें बनाने के लिए दाल रखे कि सीटी लगाने के लिए देखिए दाल पुराचा से गल गिया है अब मैं इसांबर का भून रही हूँ प्याच, उसका मसाला पुरा अच्छा से रेडियो हो जाएगा सांबर का फिर मैं दाल को समेड कर दूंगी यह देखिए इसको पुरा लाल करके नहीं भूनना है मैं बोली थी तो यह हो गया है दो मिनित में इसको भून लियो अब इसमे अब तो समबर कर देंमे डल किसाने नमाख अब घणी अखा यहे मैं कर देंगे, इसको कट Energum, ज६ड़ ए हो तो यह सांबर पॉड़र हो यह में सांबर पॉडर इतना नहीं, आप दिखिए हो सामबर पॉडर इतना कर दूंगी पानी अब सक रखिए बीरais को ग्रियोंouse द स्वाद अनुसा नमक आप लोग भी अपने अन्दास से ड़ाल दीजिएगा गला एक मिन वोन मिनटके लेख अधिमे टमार और हो एसको एड़ कर दोंगे यह देखिए मैं हल्दी उल्दी सब डाली थी मैं इसको दो मीट के लिए हिला भी दी हूं हल्दी और नमक को अब इसमें मैं जो मसाला दिकाई थी पानी में मिला के रखे अब मैं उसको डाल दूंगे अब मैं जो काट के टमाटर को भी मैं इसमें डाल दूंगे अब मैं जो धुट दूंगी थोड़ा सा कि ताकि टमाटर वगर अगर अप्सक्राइब तो कि फूरा से गल जाए फिर हम लोग इसमें डाल एड करेंगे आफ यह देखि यह मेरा सारी कमाटर वगर अब डाले यह सब्सक्राइब सिए अब में इसमें जो डाल बोइल करके रतीर उसको माट दूंगे अब मैं दाल को डाल दी वो इसके बाद आप अगर इमली दाल दीगा दाल अब दाल अच्छा से ओबल जाएगा अब दाल को यह इसके बाद आप अगर इमली दालना चाहें तो आप लिए इमली भी डाली इसमें मिक्स करके को पानी में पहले भीगो दीज़िए, फिट डालर यह दाले, मैं तो इमली नहीं डालूंगे क्योंकि इमली से मुझे एलर्जी है तो मैं इमली नहीं डालती हूं मैं इसलिए टमाटर में तुड़ा ज्यादा डाल देती हूं तो आप लोग को अगर चाहिए तो आप लोग इमली इसमें एड़ करें भिगो के ठीक है तभी ये दाल को मैं उबलने के लिए छोड़ अब ये और ज्यादा थीक में इसको नहीं करूंगे कि थोड़ा थंड़ा भी होता है तो ये सांबर उबल रहा है और लाश्ट में क्या है जैसे चोटा-चोटा प्याज जो मिलता है इंडिया में अगर आप उसको डालेंगे तो अच्छा लगता है नहीं तो फिर आपके प दाल के इसको में पांच मिनट के लिए उबाल दोंगे और अच्छा लगता है इसको डालने से तो ये हमारा सांबर अच्छा से रेडी हो गया है ये दिखिए अबर बहुत अच्छा से रेडी होगी आप लोग भी ऐसा बनाई है एक बार में ट्राय कीजिए मुझे कॉमेंट में बतेगा कैसा बना है और चलिए हम लोग अभी मसाला दोसा है तो दोसा का स्टफिंग बना लेंगे जो दोसा के अंदर जो मसाला भन ने उसको बना तो अभी हम लोग वही आलू से मसाला बना लेंगे दोसा का ठीक है तो चलिए हम लोग दोसा का आलू का मसाला बना लेते हैं मसाला दोसा का आलू का स्टफिंग बनाने के लिए मैस मेली उनियन ग्रेंचेली ये पीनट्स करीपत्ता पोटेटो और ये सर्सो अब मैस को बना लूंगी मसाला अब तील मैं कडाई में तरोसा तेल डाल दी हूं तील गरम होगया बैस में राई डाल देंगे शर्सो डाल अब मैस में पीनट्स डाल देती हूं पीनट्स को ज्यादा लाल नहीं करना है एक सेकेंड बाद कि राप्स में प्याज ओ गिल चिली डाल देती हूं इस नमाक डाल देती हूं पाई विचाज ड़िए किली बाद्स लाको hell देती हमें नमाक डाल दी हूं अब मैं इसको कोड़ा लिए और हमेक यह की यह देखें शंड निवीस में अब में यह देखें यह दो दीओं दीओ टीओं में जो श्बाल्टी काटारी द्रम भी हो कि सब्सकों पर आलों कशनिया है नालों के हैं इ άλλ Cliffi नाइसले नहीं इसे में एक दो स्कूर एसमीह डालो तोड़े से च kra पीष्टनी बनाने के लिए चने का जो मैं रोस्ट करके भीगोई थी वो दाल है और ग्रीन चीली और दो ले लिए बड़ा बड़ा है बोल कि मैं दो लिए नहीं तो आप लोग 5 भी ले लिजी चोटा है तो दो लसन और एको कोकोनट ग्रेट किया हुआ मेरे पास है तो मैं को कि अभी मैं इसमें थोड़ा सा सॉल्ट एड़ करके में यह सब को मिला कि ग्राइंड कर लूंगी चटनी के लिए यह मेरा नाडेयल और चैना दल का चटनी में जो दिखाई थे उसको में ग्राइंड करके पीस लिए यह मेरा चटनी बन गया है और अधर आपको चाहिए ता अब चलिए दोसा बनाते हैं अभी यह देखिए मैं यह एक तो इसमें यह बना लूंगी तो इसमें मैं यह बहुत अच्छा से गरम उन्चे देखिए आप देख सकते हैं यह कैसा दूआ उट रहा है ऐसा दूआ उटने चाहिए और इसके बाद आप इसमें थोड़ा सा इसमें अच्छा ने चाहिए जादा ओवे डाले हैं फोड़ा शेयों थिफार ने तो इसमें धुरा गरम एसे दूआ अच्छा में तब ही दोसा उटेगा ने तो फिर चीपक जाएगा कि अ आप कर दोसा कर दोसा है आप कर दोसा देखिए गा अ आप आप मासरा दूसरै मेel है, बहुत ही कृष्पी हुआ है। बत बो हो तच जच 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 जचा है यह देखिए हमारा मसाला दोसा बनके रेडी हो गया है बहुत कुस्बू भी आ रहे है इसमें से और बहुत क्रिस्पी भी हुआ है तो अगर यह वाला वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज राइग लाइक सेर इन सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल एकन को प्रेस कर दीजिए और हम लोग फिर मेरे एक न्यूव वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई